हेलो एवरीवन, मैं Divya, Hindi teacher from B R global school. आज मैं आपको नौवीं कक्षा का अध्याय एक, दो बैलों की कथा, जो कि मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखा गया है, वो पढ़ाएँगे। मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में एक संक्षिप्त आपको परिचय दे देती हूँ कि हिंदी साहित्य के प्रमुख कथाकार हैं मुंशी प्रेमचंद जी। बहुत बड़े उपन्यासकार, साहित्यकार और जो कि जीवन को एक साहित्यकार की कथा साहित्य को सामान्य जीवन से जोड़ दे, एक ऐसा कवि। तो मुंशी प्रेमचंद जी का जन्म 1880 में लम्ही नामक गाँव में हुआ, जो कि वाराणसी में है। इन्होंने अनेक रचनाएँ लिखी। इनके बचपन का नाम धनपत राय था। जीवन के सांसारिक कष्टों से जूझते हुए इन्होंने अपने लेखन कार्य को शुरू रखा और इतना ही नहीं, उन्होंने हर एक जीवन की, व्यवहारिक जीवन की बारीकी से उसका वर्णन भी किया है सभी जगह, क्योंकि उन्होंने खुद के साथ उसको व्यवहार में आते हुए देखा। इनका निर्मला, गोदान और रंगभूमि, सेवा सदन, कायाकल्प, इस तरह के उपन्यास और कहानी जो थे वो बड़े ही प्रसिद्ध रहे हैं। गोदान तो इनका प्रमुख उपन्यास भी रहा है। तो इस पाठ में प्रेमचंद जी ने दो बैलों की कथा के माध्यम से किसान और पशुओं के बीच में भावात्मक संबंध को उजागर किया है। किसान जितना प्रेम पशुओं को करता है, पशु भी अपना प्रेम उतना ही, और अगर ये कह दिया जाए कि उससे भी अधिक तो भी गलत नहीं होगा, उससे भी अधिक वो उनको प्रेम देते हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं कहानी दो बैलों। नमस्कार विद्यार्थियों, मेरे प्रिय विद्यार्थियों, नौवीं कक्षा का हिंदी का पहला चैप्टर है आपका दो बैलों की कथा, जो कि मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखा गया है। दो बैलों की कथा मुंशी प्रेमचंद जी की एक प्रसिद्ध भावात्मक कहानी है, जिसके माध्यम से लेखक किसान और पशुओं के भावात्मक संबंध को उजागर करता है। यहाँ लेखक स्पष्ट करता है कि स्वतंत्रता पशुओं को भी मनुष्य के समान ही प्रिय लगती है। जब स्वतंत्रता आसानी से प्राप्त नहीं होती तो उसके लिए संघर्ष करना पड़ता है और अनेक यातनाएँ सहन करनी पड़ती है। दो बैलों की कथा, जैसा कि आपने इस पाठ के बारे में पहले भी पढ़ पढ़ चुके हो, इसमें झूरी नाम का एक किसान होता है। उसके पास हीरा और मोती दो बैल होते हैं, जो कि बड़े ही सुंदर और ऊँचे डील डोल वाले बैल थे। दोनों एक साथ रहते थे और एक दूसरे पर विश्वास भी करते थे। यही नहीं, वे मूक भाषा में विचार विनिमय भी कर लेते थे, अर्थात एक दूसरे की बात को समझ लेते थे। कभी-कभी वे एक दूसरे को चाट कर या सूंघ कर भी अपना प्रेम प्रदर्शित करते थे। एक बार झूरी ने अपने बैलों को ससुराल भेज दिया। झूरी के साले का नाम गया था। जब वह उनको अपने घर ले जा रहा था तो उसे अत्यधिक परेशान करने लगे। बैलों को लगा कि उन्हें बेच दिया गया है, मानो ये बैल इस बात का विरोध कर रहे थे। शाम को जब वे नए स्थान पर पहुँचे तो सब कुछ उन्हें पराया सा लग रहा था। भूखे होते हुए भी उन्होंने कुछ नहीं खाया। दोनों ने मूक भाषा में ही सलाह ली और रात को रस्सियाँ तोड़ने की सोच ली और वे आज़ाद हो गए। झूरी ने प्रातःकाल उठते ही दोनों बैलों को चरनी पर देखा। उन्हें देखकर झूरी स्नेह से गदगद हो गया, यानी कि अत्यधिक स्नेह से आतुर हो गया और दौड़कर उन्हें गले लगा लिया और प्यार किया। घर गाँव के लड़के भी तालियाँ बजाकर उनका स्वागत करने लगे। कोई उन्हें रोटियाँ खिला रहा था तो कोई गुड़, कोई चोकर तो कोई भूसी। सभी ने बैलों को की अत्यधिक प्रशंसा की, लेकिन झूरी की स्त्री बैलों को घर आया देखकर जल उठी और उसने उनको नमक हराम भी कहा। तब झूरी ने कहा कि यदि इनको वहाँ चारा मिलता तो ये वहाँ से भागते क्यों? इस पर झूरी की पत्नी अत्यधिक क्रोधित हो गई और कहा कि अब वह उन्हें खाली और चोकर खाने को नहीं दे दूँगी, केवल सूखा और रूखा सूखा भोजन ही इनको मिलेगा। झूरी ने पशुओं की देखभाल करने वाले से कहा कि वह चोरी से खली थोड़ी सी डाल दे, पर वह झूरी की पत्नी के डर से नहीं माना। अगले दिन झूरी का साला फिर आ गया और बैलों को अपने साथ ले गया, लेकिन अब की बार वे उन्हें गाड़ी में जोत कर चला। यद्यपि झूरी ने गाड़ी को सड़क से गिराने की कोशिश की, पर गया ने उसे संभाल लिया। शाम को गया ने दोनों को मोटी रस्सियों से बांधकर उन्हें रूखा सूखा जो भी पड़ा था वो दे दिया और गया ने हीरा की नाक पर खूब डंडे लगाए, जिस पर मोती को भी क्रोध आया और हल लेकर वो वहाँ से भाग गया, जिससे हल जोत सब कुछ टूट गया। तब हीरा ने मोती को समझाया कि अब भागना व्यर्थ है, लेकिन मोती ने कहा कि वह गया को मजा चखाएगा। लेकिन हीरा ने कहा, यह हमारी जाति का धर्म नहीं है। अर्थात लेखक ने यहाँ स्पष्ट किया है कि जब दो इंसान आपस में लड़ते हैं तो वे एक दूसरे की जाति और धर्म का ध्यान नहीं रखते, लेकिन हीरा और मोती ने अपनी जाति का धर्म निभाया, अर्थात उन्होंने उसके साथ बगावत करना सही नहीं समझा। गया उनके तेवर देखकर चुप हो गया और वही रूखा सूखा उनके आगे डाल दिया। उधर घर के लोग भोजन कर रहे थे, तब घर की एक छोटी सी लड़की ने दोनों के मुँह में एक एक रोटी डाल दी। वह रोटी तो बड़ी छोटी थी, लेकिन मानो उनके मन को बहुत सारा भोजन मिल गया हो। वह लड़की भैरों की थी, उसकी माँ मर चुकी थी, सौतेली माँ उसे मारती रहती थी, जिससे सौतेली माँ के डर के कारण वह बैलों के प्रति अपनी आत्मीयता दिखाने लगी। उसके बाद दोनों दिन भर जोते जाते, डंडे खाते और शाम को थान पर बाँध दिए जाते। रात को वही बालिका उन्हें आकर दो रोटियाँ खिला देती। उनकी आँखों में विदेह की भावना भरी हुई थी। मोती ने हीरा से घर के किसी एक व्यक्ति को मारने की बात कही, लेकिन हीरा ने उसे समझा बुझाकर शांत कर दिया। अब दोनों घर से भागने की योजना बनाने लगे। एक दिन रात को लड़की ने दोनों की रस्सियाँ खोल दी, शोर मचाने लगी कि बैल भागे जा रहे हैं। गया ने उनका पीछा किया, पर सब व्यर्थ था। भागते भागते वे दोनों रास्ता भूल गए। दोनों भूख से व्याकुल भी थे, अतः वे नए गाँव में खेत के मटर खाने लगे। जब दोनों का पेट भर गया तो वे दोनों मस्ती में खेलने लगे। जब दोनों बैल मस्ती कर रहे थे तो उन्हें सामने से एक सांड आता दिखाई दिया। मोती ने कहा वहाँ से भागने के लिए, लेकिन हीरा ने कहा भागना कायरता है। दोनों ने मिलकर योजना बनाई कि बैल सामने से भिड़ेगा और दूसरा बैल पीछे से वार करेगा। दोनों ने योजना के अनुसार ही कार्य किया और सांड को जख्मी कर दिया। सांड वहाँ से भागते भागते गिर पड़ा। तब मोती ने सांड को फिर से मारने की बात कही। तब हीरा ने कहा कि गिरे हुए शत्रु पर वार नहीं करते। ये हमारे पूर्वजों की दी हुई शिक्षा के बारे में लेखक ने दो बैलों के माध्यम से हमें बताया है, क्योंकि उन्हें घर लौटना भी था। इससे पहले वह मटर के खेत में घुस गए और तभी दो आदमी वहाँ लाठियाँ लिए हुए आ गए और उन्होंने दोनों को घेर लिया। हीरा तो बच निकला, पर मोती के खुर कीचड़ में धंस गए, वह भाग नहीं पाया। मोती को पकड़ लिया गया। तब हीरा भी वापस लौट आया और उनको मवेशी खाने में बंद कर दिया गया। मवेशी खाना जहाँ आवारा पशुओं को रखा जाता है। मवेशी खाने में दोनों बैलों को दिन भर भूख का सामना करना पड़ता था। वहाँ पर कुछ और भैंसे, बकरियाँ, गधे, घोड़े, मुर्दों के समान पड़े थे। वे इतने कमज़ोर हो गए थे कि वे खड़े भी नहीं हो पाते थे। रात तक दोनों को कोई भोजन तक नहीं मिला। तब हीरा के मन में विद्रोह की ज्वाला भड़क उठी। अंत में दोनों ने सलाह करके कच्ची दीवार को तोड़ने की योजना बनाई। सबसे पहले हीरा ने अपने सींगों से प्रहार किया, लेकिन चौकीदार ने यह देखा और उसे डंडे से पीट दिया और रस्सी से फिर से बाँध गया। मोती ने फिर से टक्कर मारकर आधी दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही बकरियाँ, घोड़ियाँ, भैंसें सब वहाँ से निकल गई, लेकिन गधे वहाँ की वहाँ खड़े रहे। पूछने पर गधे ने कहा कि फिर पकड़ लिए जाएँ, इसलिए वह हम यहीं अच्छे हैं। मोती ने हीरा की रस्सी को तोड़ने का प्रयास किया, पर तोड़ नहीं सका। हीरा ने मोती को वहाँ से चले जाने के लिए कहा, पर मोती कहीं नहीं गया। उसने गधों को सींग मार के वहाँ से भगा दिया। वह हीरा के पास आकर सो गया। सवेरा होने पर मोती को खूब पिटाई की गई और उसे मोटी रस्सियों से बाँध दिया गया। इस तरह से एक सप्ताह उनका बीत जाता है। दोनों बैलों को एक सप्ताह तक बाँध कर रखा गया। उन्हें चारे के नाम पर तिनका भी नहीं डाला गया। दिन में एक बार पानी अवश्य पिला दिया जाता था। दोनों बैल इतने कमज़ोर हो गए थे कि खड़े भी नहीं हो पाते। दोनों बैलों को नीलाम कर दिया गया। एक दड़ियल आदमी ने उन्हें खरीद भी लिया। उसकी आँखें लाल और मुद्रा अत्यंत कठोर थी। हीरा ने कहा कि हमने व्यर्थ ही गया के घर को छोड़ा है। उन्हें लगा कि यह आदमी उन पर छुरा चलाएगा। वह व्यक्ति दोनों बैलों को लेकर जाने लगा। यह रास्ता उनका कुछ जाना पहचाना था। अब दोनों की थकान कुछ कुछ कम हो गई थी। इसी रास्ते से गया उनको लेकर गया था। वही खेत थे, वही बाग, वही गाँव नज़र आने लगे और उन्हें वही कुआँ नज़र आ गया जिस पर वह पुर चलाने के लिए आया करते थे। यह सब देखकर मोती ने हीरा से कहा कि अब तो घर नज़दीक आ गया है। आखिर दोनों बछड़े के समान उछलने और कूदने लगे और घर की ओर दौड़ने लगे। दौड़कर दोनों थान पर आकर खड़े हो गए। दड़ियल भी उनके पीछे पीछे चला रहा था। झूरी दीवार पर बैठा धूप सेक रहा था। उसने दौड़कर दोनों बैलों को गले लगा लिया और रोने लगा। दड़ियल ने आकर दोनों बैलों की रस्सियों को पकड़ लिया और कहा कि मैंने इसे मवेशी खाने से खरीद कर लाया हूँ। जब वह बैलों को ज़बरदस्ती ले जाने लगा तो मोती ने उसको सींग मारा और उसका पीछा करने लगा। दड़ियल डर कर भाग खड़ा हुआ। गाँव के बाहर पहुंचकर उसने गालियाँ दी और पत्थर फेंकने लगा। गाँव के लोग यह सब तमाशा देखकर हंसने लगे। अंततः दड़ियल भी वहाँ से चला गया। तब हीरा और मोती ने फिर से मूक वार्तालाप किया। अब दोनों के लिए खाने का प्रबंध हो गया। अब झूरी ने दोनों को सहलाया और उसकी पत्नी ने उन दोनों को प्यार से चूम लिया। यह थी आपकी प्रेमचंद जी द्वारा लिखी गई दो बैलों की कथा।
प्रिय विद्यार्थियों, अब आपकी बारी है इस पाठ के प्रश्न उत्तर को करने की। पहला प्रश्न, कांजी होस में या मवेशी खाने में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी? ताकि कोई भी पशु वहाँ से गायब तो नहीं हो गया या कहीं भाग तो नहीं गया, इसलिए। छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? क्योंकि छोटी बच्ची की माँ मर गई थी, उसकी सौतेली माँ उसे प्यार नहीं करती थी, बल्कि मारती रहती थी। वह सच्ची प्रेम की भूखी थी। घर में बैलों को भूखा देखकर उनके प्रति उसके मन में प्रेम उमड़ आया था। वह उन्हें रोटी खिलाने आती थी। आगे तीसरा प्रश्न, कहानी में बैलों के माध्यम से कौन कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर सामने आए हैं? नीति विषयक मूल्य वो होते हैं जो कि एक मनुष्य के जीवन को जीने के लिए आवश्यक होते हैं। तो क्या उन गुणों को उन बैलों के माध्यम से दिखाया गया है? तो इसका उत्तर है, कहानी के माध्यम से निम्नलिखित नीति विषयक मूल्य उभर कर सामने आए हैं। नंबर एक, सीधापन, सहिष्णुता वांछनीय गुण है, इन गुणों का सम्मान करना चाहिए। हमें पशुओं के प्रति स्नेहपूर्वक व्यवहार करना चाहिए, क्रूरता किसी भी प्रकार से उचित नहीं है। व्यक्ति के लिए उसकी स्वतंत्रता ही सर्वोपरि है, इसकी हर कीमत पर रक्षा की जानी चाहिए। हमें एक दूसरे के साथ सहयोग करना चाहिए, इससे ही सभी समस्याएँ सुलझ जाती है। आगे है आपका प्रश्न, प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने गधे की किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उसके प्रति रूढ़ अर्थ मूर्ख का प्रयोग न कर किस नए अर्थ की ओर संकेत किया है? प्राय लोग गधे को रूढ़ अर्थ मूर्ख के संदर्भ में प्रयुक्त करते हैं, पर लेखक ने गधे की स्वभावगत विशेषताएँ भी बताते हुए उसे सीधा और सहिष्णु जानवर बताया है। उसके सीधेपन और निरापद सहिष्णुता की वजह से उसे यह पदवी दी गई है। गधे में तो वे सभी गुण पराकाष्ठा को पहुँच गए हैं जो ऋषि मुनियों में अपेक्षित माने जाते हैं। आगे है, किन घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी? निम्नलिखित घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी। पहली, दोनों एक दूसरे को चाटकर और सूंघ कर अपना प्रेम प्रकट करते, कभी-कभी दोनों सींग मिला लिया करते थे। दूसरी, दोनों बैल हल या गाड़ी में जोते जाने पर यही चेष्टा करते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा बोझ उसी की गर्दन पर रहे। दोनों बैल अपनी मूक भाषा में सलाह करके गया के वहाँ से रस्सियाँ तुड़ाकर वापस झूरी के यहाँ आ पहुँचे।
नंबर चार, विरोध स्वरूप दोनों बैलों ने गया के हल में जोते जाने पर पाँव भी न उठाया था। नंबर पाँच, दोनों बैलों ने मिलकर खेत में मटर चरी। नंबर छः, दोनों बैलों ने मिलकर सांड को मार गिराया। नंबर सात, मोती हीरा को कांजी हौस में अकेला छोड़कर नहीं भागा, जबकि उसके सामने ऐसा करने का अवसर था। नंबर आठ, दोनों बैल दड़ियल आदमी से जान छुड़ाकर इकट्ठे ही भागे थे। इस प्रकार आपके पाँच प्रश्न पूरे होते हैं। आगे है, लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, यह भूल जाते हो। लेखक ने हीरा के इस कथन के माध्यम से स्त्री के प्रति किस सामाजिक विडंबना को इंगित किया है? लेखक ने हीरा के माध्यम से स्त्री जाति के प्रति इस विडंबना को इंगित किया है कि उसे पुरुष जाति के अत्याचार का शिकार बनना पड़ता है। पुरुष स्त्री पर जब चाहे हाथ उठा देता है। स्त्री जाति की विशेषता है कि उसे पुरुष की मार या उसका अत्याचार झेलना पड़ता है। प्रश्न नंबर सात, किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह व्यक्त किया गया है? किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को झूरी तथा गया के संदर्भ में हीरा और मोती के माध्यम से प्रकट किया गया है। झूरी बैलों को बहुत चाहता है, उन्हें गले लगाकर मिलता है, वह उन्हें खूब प्यार करता है। गया बैलों के साथ जाति करता है, उन्हें मारता पीटता है, खाने को रूखा सूखा भी देता है। इस प्रकार से प्रेमचंद जी ने मनुष्य और पशु के आपसी संबंधों को व्यक्त किया है। आगे है, इतना तो हो ही गया कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएँ बताइए। हीरा तो रस्सी में बंधा था और मोती ने सींग मार मार कर कांजी होस की आधी दीवार को गिरा दिया था। दीवार के टूटते ही वहाँ बंद नौ दस प्राणी भाग गए। मोती हीरा की वजह से नहीं भागा। मोती के को इस बात पर गर्व है कि उसके प्रयास से नौ दस प्राणियों की जान बच गई। इस घटना से मोती की यह विशेषता पता चलती है कि वह परोपकारी है, वह सच्चा मित्र भी है, क्योंकि वह अपने स्वार्थ के लिए हीरा को अकेला छोड़कर नहीं भागा, जबकि वह चाहता तो भाग सकता था। मोती साहसी भी है। आगे आपका अभ्यास का अंतिम प्रश्न, आशय स्पष्ट कीजिए। अवश्य ही उनमें एक ऐसी गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य भी वंचित है। अर्थात उन दोनों बैलों में ऐसी एक शक्ति थी जिसमें अगर मनुष्य ये कह दे कि हम श्रेष्ठ हैं तो वो भी नहीं रहते हैं। मनुष्य यह दावा करता है कि वे जीवधारियों में सर्वश्रेष्ठ हैं, पर हीरा मोती की श्रेष्ठता को देखकर उनका दावा भी खोखला रह जाता है। हीरा मोती दोनों एक दूसरे के मन की बात शीघ्र ही समझ लेते थे। लगता है कि उन दोनों में कोई गुप्त शक्ति थी, वह बाहर से दिखाई नहीं देती थी। अगला आशय स्पष्ट करने के लिए पंक्ति है, उस एक रोटी से उनकी भूख तो क्या शांत होती है, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। आशय स्पष्ट है, बालिका द्वारा खिलाई गई रोटी उनकी भूख को मिटाने में भी असमर्थ थी, पर इससे उनके मन को बड़ी तसल्ली हुई थी और वे अत्यधिक प्रसन्न हुए। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये आपने आज पढ़ा प्रेमचंद जी द्वारा लिखा गया पहला पाठ, दो बैलों की कथा।